राशन डीपो होल्डर पर लगातार हो रही कारवाई के विरोध में डीपो होल्डर एसोसियेशन के लोग बीजेपी विधायक विनोध भ्याना के आवास पर पहुँचे एसोसियेशन ने पाँच दिन की सांकेती खरताल की घोशना की एसोसेशन के पताधिकारियों ने कहा कि अगर पांच दिन में सरकार ने रेड करना ना रोका और डिपो होल्डरों पर दर्ज मुकदमे वापिस ना लिए तो डिपो होल्डर फरवरी महीने का राशन नहीं बाटेंगे दरसल बीते महीने में हासी में राशन डिपो होल्डर पर लगातार करवाई हो रही है हम इसलिए विद्यायक जो कि अपन देने आए हैं सियम फलाइंग हमें बार बार तंक कर रही है पांच चार दस किलों पर मुकदमा दर्ज कर रही है जो की हम ओन लाइन वस्ता से जुड़े हुए है कई बार मनें बजूर कांग उठा लगा लिया नहीं आया मसीन बंदोगी कल ही भाटला काउम में मुकदमा दर्ज किया है डिपो होल्डर पे जो गिंदर पे उसका तीस किलो बादरा कम था वो की मुक्त में बजू था खराब होआ हुआ फिर भी उसे मुकदमा दर्ज कर दिया बतावे इनका जैसे हम बाढ़ते है जी हमने सो कॉंटल बादरा बैट्टे है उसको बार दस किलो दो किलो तीन किलो में दिया है उसका बाद्मा भी उसका है हमारी इसलिए सारे मुकदमे कहरें खराज की हॐ היीए और हमें छूट दी जाए है वह अमентов हमारा रासन पूरा कर लो आपका रासन कम है कितंये मुकदमें दर्ज हो चुड़ है हासी में लगबग साथ आठ मुकद में दर्द हो चुकी हैं कोई गिरफ्तारी भी हो चुकी है बाकी को मतलब जमानत के लिए यह आरवई ना रुकी तो आपका क्या फैसला रहा है हम फिलाल पांच दिन हर्ताल पे हैं उसके बाद भी सरकार हमारी बाते नहीं मानती तो मैं सिं यह बाताना वहां से निकल जाता है उन्हें पंडरा-वीस किलो दस उन्हें लगाया नी मैंने का सर यह मेरे पास यह है मेरा बाजरा पूरा है लेकिन थोड़ा आटा फालतु है दो बंदों अंगुठे लगे हुए आप उनसे बात करो आपको कार्ड नंबर देऊंगा मैं और उनका फोन नंबर देऊंगा मैं आपके पास बैठाओं आप अपने फोन करो उन्हें यह बच्छे लगा गए त कई दिनों शरका हुआ है वह दिया जाए आपका शुन नाम जोगिंदर गाव माटला